हलो फ्रेंट्स मेरा नाम जगविंदर है चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि हाइपर पी अगर हम यूस कर रहे हो तो उसमें हम हम RDP प्रोटोकोल से अपनी virtual machines को कैसे access कर सकते हैं एक्चलि इस वीडियो को बनाने का idea मुझे message से आया जिन्होंने मुझे message send किया है कि हम RDP से कैसे VMs को access कर सकते हैं तो चलिए इसको देखते हैं कि यह कैसे work करता है तो मैं Hyperview Manager ओपन करता हूँ इसमें मेरा server दिखा रहा है और एक virtual machine जिसको जो virtual machine या कोई भी virtual machine आपके network से access की जा सके तो सबसे पहले तो जो आपको network type है वो external set करना पड़ेगा जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था कि network type कैसे हम external set कर सकते हैं तो virtual network manager में हम जाते हैं और देखें यहाँ पर virtual network एक create हुआ हुआ है एक तो मेरे को बता रहा है कि new virtual network और जो new virtual network बनाया है चलिए इसको remove करके एक बार बिल्कुल शिरू से create करते हैं तो देखें अभी अभी आपके सामने एक नया network मैं create करने वाला हूँ आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं कि यह external, internal और private का क्या options हैं और यह क्यों हम use करते हैं तो एक external network से मैं इसको connect करना चाहता हूँ ताकि यह जो virtual machines है वो पूरे network में मेरे जो मेरा local network है उससे communicate कर सके तो मैं external type select करके उसका नाम दे देता हूँ कुछ भी नाम जो भी आप नाम आपको अच्छा लगे my virtual network और इसको external type पे set कर देता हूँ इसके बाद ok करता हूँ तो virtual machines warning message आया है कि reconnect होगी तो देखे मैंने virtual network मेंजर बना दिया है और अब मैं इस virtual machine पे जाता हूँ जिसको मैं across the network communicate करवाना चाहता हूँ तो मैं इस windows 7 machine में गया और यहाँ पे मैं इसकी settings पे जाता हूँ files में से और देखे यहाँ पे मेरा network type दिया हुआ है और उस network type को मैं जो अभी not connected दिखा रहा है उसमें मेरे वारा virtual private network यानि कि my virtual network दिखाया ही देगा आपको अगर आपने कोई जितने भी networks बनाए होगे यहाँ पे वो display होगे तो मैं इसको select करता हूँ और okay कर देता हूँ इसके बाद जो मेरे वर्चल मेशीन है इसके network card की properties में जाता हूँ और check करता हूँ कि इसका IP address कितना है इसका IP address है 192.168.1.10 और जो मेरे बाहर virtual main machine है आज इसके उपर hyper view install हुआ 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 है उसका IP address हम ज़रा check कर लेते हैं इसका IP address है 2 तो सबसे पहले तो देखते हैं कि हमारी physical machine और virtual machine आपस में communicate कर रही है कि नहीं कर रही है तो ping 192.168.1.10 को ping करवाता हूँ तो देखिए जो मेरा server machine है जो जिसके उपर मेरा R2 version है और hyper view install है वो मेरे client को ping नहीं कर रही है इसी तरीके से मैं virtual machine में जाता हूँ और यहां पे भी cmd करके ipconfig command आपको दिखाता हूँ जो कि 10 आपको verify कर रहा है कि वो ही है और इससे मैं अपनी machine को जो मेरा host machine है उसको ping करवाता हूँ यानिकि जो main machine है उसको bit2 तो देखिए यह ping successful हो रही है अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो clients होते हैं by default उनके जो firewalls रूल होते हैं वो ऐसे ही उसमें file and print sharing enable नहीं होती है इस वो जैसे वो दूसरे pings का response नहीं करते हैं अगर मैं इसको verify करना जाता हूँ तो एक command चला कर देखता हूँ ARP iPhone A तो देखिए इसमें जो 1.10 है उसका Mac address मेरे पास available है आ गया है क्योंकि इसने उसको find तो कर लिया है बट वो PC इसके जो ping ये send कर रहा है उसके communicate करवाने की कुशिश कर रहा है उसके साथ communicate नहीं कर पा रहा है तो अगर आप चाहते हैं कि ये ping करे या आप remote desktop enable करना चाहते हैं कि ये remotely उस machine के साथ या कोई भी machine बाहर के network से इस virtual machine के साथ communicate कर सके तो आपको firewalls में rule create करना पड़ेगा तो इसको मैं बंद करता हूँ और सबसे पहले आपको वही rules ही create करने से बताता हूँ कि कैसे हम create करेंगे तो इसके लिए मुझे control panel में जाना है और यहाँ से मुझे windows firewall तो देखिए अगर मैं इसको off कर दूँगा तो यह immediately communicate करने लग जाएगा लेकिन वो एक security issue होगा जो मुझे नहीं करना है मैं computer को right click करता हूँ और इसकी properties में चला जाता हूँ और properties में से यहाँ एक option होती है remote settings और by default देखिए लिखा हुआ है do not allow connection to this computer remote desktop का connection इससे बन नहीं सकता है अगर आप चाहते हैं कि connection बने तो आपको यह option यह option select करनी होगी यह पुराने remote desktop clients जैसे XP है उससे पहले वालों को support करती है या जिसका RDP version 6.0 से कम है उनको यह support करती है और जो हमारे Vista operating systems है और इसके बाद के operating systems पे आप यह more secure option select कर सकते हैं या पुराने type के जो operating system है उनमें भी आप नेया RDP client install कर सकते हैं तो हमारा दोनों latest operating system है तो हम इसको allow connection more secure वाला select करते हैं ओके कर देते हैं अब हम जो रहा check करते हैं कि यह connection बना रहा है कि नहीं बना रहा तो उसके लिए उसके लिए हम remote desktop connection बनाने की सोचते हैं और उसका IP address डालते हैं 192.168.1.10 तो देखिए उसका username password मुझसे पूछ रहा है तो मैं password देता हूँ उसका username है उसका test और password है 123 तो आप से कह रहा है कि क्या आप उससे connection बनाना चाहते हैं तो अगर आप yes कर देंगे तो यह उस computer से connection बनाने की कोशिश करेगा तो देख लीजिए इसने उसको remotely access कर लिया है जो हमारा Windows है Windows 7 और इसको verify करने के लिए एक बार हम इसको disconnect करते हैं तो देखिए जो मेरा test computer है उस पे लिखा आ रहा है lockdown remotely from king server इसलिए ये हमारा logout हो गया है क्योंकि simultaneously एक ही connection बनता है for security purposes तो इस तरह हमने देखा कि कैसे ये connection बनता है अब ज़रा थोड़ा firewall rules के बारे में भी जान ले कि कौन से firewall rules मेरे को enable करने बढ़ते हैं मैं आपको दिखाता हूँ तो मैं control panel में जाता हूँ और security में जाके यहां से windows firewall और इसमें आप exception rules create कर सकते हैं अगर आप चाहें तो तो आप एक तो ये है file and print sharing और एक हमारा remote desktop connection तो देखें क्योंकि इसमें remote desktop connection मैंने allow किया हुआ है और यहां पे आपके home और public environment यानि के private और public environment जो profiles होते हैं उनके बारे में आपके information दिया कि कौन कौन से profiles में यह आप allow करना चाहते हैं by default ये remote desktop वाला option जो होता है disabled होता है अगर आप चाहें तो आप इसको enable कर सकते हैं जैसा कि मैंने किया और आप तो इस वीडियो में हमने सीखा कि कैसे हम physical machine से या host से guest machines में communicate कर सकते हैं या network में से machines में से network machines में से अपनी virtual machines को access कर सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही thanks for listening